हाय फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। आज की मेरी रेसिपी है litti chokha की। litti chokha बिहार और झारखंड की फ़ेमस डिश है, लेकिन आजकल litti chokha को सभी प्रांतों में पसंद किया जाता है। चलिए तो बिना देर किए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। litti chokha बनाने के लिए सबसे पहले हम डो बनाकर तैयार करेंगे। डो बनाने के लिए मैंने वन एंड हाफ़ कप गेहूँ का आटा लिया है। आधा छोटा चम्मच हमने ली है अजवाइन। लगभग एक छोटा चौथाई चम्मच हमने बेकिंग सोडा लिया है। इसे खाने वाला सोडा भी कहा जाता है। दो बड़े चम्मच मैंने मेल्ट किया हुआ देसी घी लिया है। एक छोटा चम्मच मैंने लिया है नमक। नमक की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। आटे को एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। अजवाइन को हम हैंड से थोड़ा सा क्रश करके ऐड करेंगे। ऐसा करने से अजवाइन का बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। साथ में हम ऐड करेंगे नमक। इसी समय हमें बेकिंग सोडा भी ऐड करना है। सभी इंग्रेडिएंट्स को एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और बीच में थोड़ा सा स्पेस बनाएँगे। यहाँ हम ऐड करेंगे मेल्ट किया हुआ घी। आटे के साथ घी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आटे के साथ घी को मिक्स करने वाले इस प्रोसेस को मोइन करना कहा जाता है। आप इस प्रोसेस को दोनों हाथों से करेंगे तो ये प्रोसेस जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। आटे को मोइन करने के बाद थोड़ा सा आटा इस तरह से हैंड में बाइंड करके देखेंगे। यदि आटा इस तरह से बाइंड हो रहा है तो घी की क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट है। अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम डो तैयार करेंगे। लिट्टी बनाने के लिए हमें एक बार में ज़्यादा क्वांटिटी में पानी ऐड नहीं करना है। लिट्टी बनाने के लिए हमें सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करना है। डो को हम तीन से चार मिनट तक इस तरह से गूँथेंगे। लिट्टी बनाने के लिए हमने सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। अब इस डो को हम 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। लिट्टी की स्टफिंग बनाने के लिए मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल, दो फाइन चॉप की हुई हरी मिर्च ली है, एक इंच ग्रेट किया हुआ अदरक लिया है, एक छोटा चम्मच मैंने लिया है आम के अचार का मसाला, एक मीडियम साइज़ के लेमन का जूस लिया है और थोड़ा सा हमें लेना है चॉप किया हुआ हरा धनिया। आधा छोटा चम्मच मैंने लिया है चाट मसाला, क्योंकि अचार के मसाले में भी नमक है इसीलिए नमक मैंने कम रखा है। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और आधा कप लिया है मैंने सत्तू। ये सत्तू गेहूं, चना और जौ को मिक्स करके बनाया जाता है। एक मिक्सिंग बाउल में सत्तू को ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें ऐड करेंगे चाट मसाला, साथ में ऐड करेंगे काली मिर्च पाउडर, चॉप की हुई हरी मिर्च भी ऐड करेंगे, सरसों का तेल ऐड करेंगे।
ग्रेट किया हुआ अदरक भी इसी समय ऐड करना है, साथ में हमें अचार का मसाला भी ऐड करना है। धनिया भी ऐड कर लेंगे और साथ में हम लेमन जूस भी ऐड करेंगे। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। सभी इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं और ये हमारी लिट्टी की स्टफिंग बनकर तैयार हो चुकी है। यदि आपको इस तरह की ड्राई कंसिस्टेंसी की स्टफिंग पसंद नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। स्टफिंग तो बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। चोखा बनाने के लिए मैंने लिया है एक बैगन, इसका वजन लगभग 200 ग्राम है और मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। सबसे पहले बैगन को हम काट कर चेक कर लेते हैं, क्योंकि बैगन में कभी-कभी कीड़े होते हैं, इसीलिए काट कर चेक करना ज़रूरी है। ये बैगन पूरी तरह से सही है। अब हम थोड़ा सा ऑयल लेंगे, ऑयल से बैगन को ग्रीस करेंगे। बैगन को ग्रीस करने से बैगन को रोस्ट करने के बाद छीलने में आसानी रहती है। इसी तरह से हम दोनों टमाटर को भी ऑयल से ग्रीस करेंगे। चोखा बनाने के लिए बैगन और टमाटर को हमेशा रोस्ट करके ही यूज़ करना चाहिए। रोस्ट करने से बैगन और टमाटर का मॉइस्चर कंटेंट थोड़ा सा डिक्रीज़ हो जाता है, जिससे कि चोखा टेस्टी बनकर तैयार होता है। बैगन और टमाटर को रोस्ट करने के लिए आप किसी भी तरह की जाली का यूज़ कर सकते हैं। जाली रखने के बाद गैस ऑन करें और यहाँ पे रखें बैगन और टमाटर को। मीडियम फ्लेम पर बैगन और टमाटर को रोस्ट करना है और थोड़ी-थोड़ी देर पे हमें बार-बार टमाटर और बैगन को इसी तरह से पलटते रहना है। बैगन और टमाटर को हमें सॉफ्ट होने तक इसी तरह से रोस्ट करना है। बैगन और टमाटर के डायरेक्शन को हम जल्दी-जल्दी बदलते रहेंगे तो बैगन और टमाटर अच्छी तरह से रोस्ट हो सकेंगे। बैगन और टमाटर दोनों ही अच्छी तरह से रोस्ट हो चुके हैं। बैगन को हमने इसी तरह से डायरेक्शन चेंज करते हुए सभी तरफ से अच्छी तरह से रोस्ट कर लिया है। अब बैगन को हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं और साथ में टमाटर को भी प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। बैगन और टमाटर अभी काफ़ी गर्म है, इसीलिए हम इनको थोड़ी देर के लिए ठंडा करेंगे। इसके बाद हम छिलका हटाएंगे। रोस्ट किए हुए बैगन से बहुत ही ईजीली छिलका हट रहा है। जिस तरह से बैगन से छिलका हटा रहे हैं, इसी तरह से हमें टमाटर से भी छिलका हटाना है और छिलका हटाने के बाद बैगन और टमाटर को हम मैश कर लेंगे। टमाटर और बैगन दोनों को हमने अच्छी तरह से मैश कर लिया है। बैगन और टमाटर को मैश करने के बाद अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लेंगे। सबसे पहले हमने लिए हैं दो उबले हुए आलू। आलूओं को हैंड से हम रफली मैश करेंगे।
अब मैं ऐड करूँगी एक छोटा चम्मच नमक। साथ में ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक। दो चॉप की हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे और साथ में ऐड करेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। एक मीडियम साइज़ के लेमन का जूस ऐड करेंगे। एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स करके चोखा तैयार करेंगे। चोखा भी बनकर तैयार हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। लिट्टी बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई को प्रीहीट करने के लिए रख देते हैं। लिट्टी बनाने के लिए हमें हैवी बॉटम वाली कढ़ाई लेनी है। मैंने एक पुरानी एल्युमिनियम की कढ़ाई ली है। इसमें मैं आधा केजी नमक ऐड करूँगी। ये नमक मैंने कई बार यूज़ किया हुआ है, इसीलिए इसका कलर ब्राउन हो गया है। नमक को कढ़ाई में हम इस तरह से फैला देंगे और इसके बाद में गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे। अभी हम गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखेंगे और पैन को कवर कर देंगे। पैन को हमें लगभग आठ से दस मिनट तक प्रीहीट करना है। अब हम ले लेंगे तैयार डो को और डो को हम तीन से चार मिनट तक इस तरह से मसल कर थोड़ा सा और स्मूथ करेंगे। डो पहले से ज़्यादा स्मूथ हो गया है। अब हम इसके पेड़े तैयार कर लेंगे। लिट्टी बनाने के लिए मैंने मीडियम साइज़ के पेड़े बनाए हैं। आप पेड़ों का साइज़ छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं। पेड़े बनाने के बाद एक एक पेड़ा लें और दोनों हाथों से इस तरह से गोल करें। गोल करने के बाद थंब से यहाँ पे इसे बाउल की शेप दें। अब हम लिट्टी में स्टफिंग फिल करेंगे। इस तरह से स्टफिंग फिल करें। स्टफिंग की क्वांटिटी आप अपनी इच्छा के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम थंब की हेल्प से स्टफिंग को इस तरह से प्रेस करेंगे। अभी हम थोड़ी सी स्टफिंग और करेंगे। अब हम सभी तरफ से किनारियों को इस तरह से बंद करेंगे। किनारियों के बीच में स्टफिंग नहीं आनी चाहिए। किनारियों को अच्छी तरह बंद करें। लिट्टी में कहीं भी दरार नहीं होनी चाहिए। ये मैंने एक लिट्टी बनाकर तैयार कर ली है। आप देख सकते हैं इसमें कहीं भी कोई भी दरार नहीं है। बिल्कुल स्मूथ लिट्टी बनाकर तैयार की है। इसी तरह से हम एक और पेड़ा लेंगे। दोनों हाथों से थोड़ा सा गोल करेंगे। इसके बाद में थंब से इसे बाउल की शेप देंगे। स्टफिंग फिल करेंगे। थंब की हेल्प से स्टफिंग को इस तरह से प्रेस करेंगे। थोड़ी सी स्टफिंग और फिल करेंगे। इसके बाद में सभी तरफ से लिट्टी के किनारों को इस तरह से बंद करेंगे और दोनों हाथों से रोल करके स्मूथ लिट्टी बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए, इसमें भी कहीं कोई दरार नहीं है। इसी तरह से हम सभी लिट्टी बनाकर तैयार कर लेंगे। पैन भी प्रीहीट हो चुका है। अब हम प्लेट को केयरफुली हटा देंगे क्योंकि प्लेट काफ़ी गर्म है। नमक पर हम एक स्टैंड रखेंगे और एक प्लेट रखेंगे। प्लेट को हम घी से थोड़ा सा ग्रीस करेंगे। अब तैयार लिट्टी को एक एक करके हम प्लेट पर रखेंगे।
अब हमें पैन को कवर कर देना है और गैस की फ्लेम को इस समय हमें हाई रखना है।
पाँच।
पाँच मिनट के गैप पर लिट्टी को हम चेक करते रहेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं, अब हम प्लेट को हटा देते हैं। प्लेट काफ़ी गर्म है, इसलिए इसे केयरफुली हटाना है। पाँच मिनट बाद लिट्टी को इस तरह से हम पलट देंगे। थोड़ी थोड़ी देर में लिट्टी को इस तरह से पलटने से पूरी लिट्टी चारों तरफ़ से अच्छी तरह से सिक कर तैयार होती है। हमने पैन को दोबारा से कवर कर दिया है। पाँच मिनट के बाद हम दोबारा से चेक करेंगे। लिट्टी का कलर थोड़ा सा चेंज होने लगा है और लिट्टी में हल्के से क्रैक भी आ गए हैं। लिट्टी को एक बार फिर से हम इस तरह से पलट देंगे और पैन को दोबारा से पाँच मिनट के लिए कवर कर देते हैं। गैस की फ्लेम को हमें हाई ही रखना है। लिट्टी को सिकते हुए 20 मिनट हो चुके हैं और लिट्टी बहुत ही बढ़िया सिक कर तैयार हो चुकी है। इससे ज़्यादा हमें लिट्टी को सेकने की ज़रूरत नहीं है। हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और सभी लिट्टी को एक एक करके प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सभी लिट्टी बहुत ही बढ़िया ब्राउन सिक चुकी है। अब हमने एक बाउल में घी ले लिया है। सभी लिट्टी को एक एक करके हम घी में इस तरह से डिप करेंगे और दो चार सेकंड के लिए घी में ही डिप रहने देंगे। इससे लिट्टी घी को अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लेगी, जिससे लिट्टी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। एक एक करके सभी लिट्टी को हमें घी में डिप करना है। दो चार सेकंड तक घी में ही रहने देना है। लिट्टी को घी में डिप करने के बाद तैयार चोखा के साथ सर्व करेंगे और हमारी बहुत ही बढ़िया litti chokha बनकर तैयार हो चुके हैं। आप मेरी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। यदि आपको मेरा वीडियो यूज़फुल लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Good bye.